नमस्कार दोस्तों, आप सभी को न्यू ईयर की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे neemrana fort palace के बारे में, जो कि rajasthan के प्रमुख लोकप्रिय पर्यटन स्थलों में से एक है। 1464 ईस्वी में बना neemrana किला महल 1988 में शुरू हुआ भारत के सबसे पुराने विरासत रिसोर्ट्स में एक है। ये एक उच्च पहाड़ी पर स्थित है और यहाँ से आसपास के सौंदर्य और शानदार प्राकृतिक दृश्य दिखते हैं। neemrana किला अपार सौंदर्य का प्रतीक है। ये राजसी किला पहाड़ी के ऊपर 10 हेक्टेयर क्षेत्र को कवर करता है, जो राजस्थानी परंपरा और आधुनिक शैली के आंतरिक मिश्रण को प्रदर्शित करता है, जिसे अब एक लग्जरी रिजॉर्ट में बदल दिया गया है, जिसके चारों ओर हैंगिंग गार्डन, दो पुल, खूबसूरत कमरे मौजूद है। शानदार रोमांटिक आनंद से भरा neemrana किला neemrana में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगहों में से एक है। अपनी छुट्टियों के कुछ दिन बिताने के लिए neemrana सबसे अच्छा स्थान माना जा सकता है। यहाँ आप आपकी लाइफ के कुछ पल सुखद माहौल में व्यतीत कर सकते हैं। neemrana दुर्ग के आसपास अनेक पर्यटन स्थल है जो पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। ये किला लगभग 10 मंजिला में बना हुआ है, जिसके अंदर कई कमरे हैं। इस किले की संरचना खूबसूरत लाल पत्थरों से बनाई गई है। साथ ही इस किले की वास्तुकला बेहद खूबसूरत है। किले की दीवारों को कई खूबसूरत डिजाइन और शिलालेखों से सजाया गया है। इस किले के अंदर आपको कई रहस्यमय गतिविधियों को करने का मौका भी बखूबी मिलेगा। इतिहास की बात करें तो neemrana किले को चौहान शासक द्वारा 1464 में बनवाया गया था। चौहान वंश की कई पीढ़ियों ने सदियों तक इस किले पर शासन किया। चौहानों से हारने के बाद nimola के विशेष आग्रह पर इस किले का नाम neemrana किला रखा गया। आज़ादी के पहले तक यहाँ चौहान वंश का शासन रहा। इसके बाद 1947 से ये किला गैर संरक्षित और वीरान हो गया। 1986 में इतिहासकार अमरनाथ ने किले के अधिकार प्राप्त किए और जीर्णोद्धार के लिए खंडरों का अधिग्रहण किया। 1991 तक किले को फिर से शानदार और राजसी रूप में प्रस्तुत किया गया, लेकिन जीर्णोद्धार ने मूल डिजाइन को नहीं बदला। यहाँ तक कि खिड़कियां और दरवाजे भी ऐतिहासिक रूप में ही रखे गए। आगे चलकर भारत सरकार द्वारा इस किले को हेरिटेज रिजॉर्ट के रूप में दर्ज किया गया। ऊंचे पहाड़ पर बने होने के कारण ज़्यादातर कमरों की बालकनी से आसपास की भव्यता का पूरा आनंद आप उठा सकते हैं। यहाँ तक कि इस किले के बाथरूम से भी आपको हरे भरे नज़ारे देखने को आसानी से मिल जाएंगे। ये किला भारत के अधिकांश हेरिटेज होटल इतिहास की सुंदरता और खजाने के साथ पैदा हुए किलों में से एक है।
भारत में कुछ बेहतरीन होटल और रिजॉर्ट प्रामाणिकता का अनुभव करने का अवसर प्रदान कराते हैं, जहां मेहमान पर्यटकों के रूप में लौटते हैं। neemrana होटल जीर्णोद्धार, पुनर्निर्माण और बर्बाद वास्तुशिल्प चमत्कारों के पुनरुद्धार के लिए एक मिश्रण का प्रतीक है और भारत में अद्वितीय प्रवास की तलाश करने वालों के लिए सुविधा प्रदान करता है। neemrana भारत के 13 सबसे आलीशान विरासत होटलों और रिजॉर्ट्स में से एक का अनुभव करने का अवसर बखूबी आपको प्रदान करता है। neemrana न केवल विरासत संरचना को पुनर्जीवित करने और पुनर्स्थापित करने का प्रयास करता है, बल्कि स्थानीय लोगों के लिए रोजगार और आर्थिक अवसर भी पैदा करता है। neemrana में 76 कमरे और सुइट है। इसके अलावा magical weekend getaway, dining, समारोह और सम्मेलनों के लिए एक साइट भी यहाँ मौजूद है। rajasthan में यह 15वीं सदी का हेरिटेज होटल वीकेंड के लिए दिल्ली के पास सबसे लोकप्रिय रिजॉर्ट्स में से एक है और इतिहास के साथ साथ ये ड्रीम डेस्टिनेशन का आनंद भी देता है। 6 एकड़ के पैलेस गार्डन में एक पहाड़ी पर बने 9 महल के पंख इस पैलेस होटल को और भी ज़्यादा खूबसूरत और लग्जूरियस बनाते हैं। हैंगिंग गार्डन और तैरने के लिए 2 पुल, एक आयुर्वेदिक स्पा और भारत की पहली zip line neemrana fort palace की विशालता पर चार चांद लगाते हैं। neemrana fort palace की टरेंटुलिस से आपको swimming pool, hot pool, hotel tour, weekend cultural and dance show, TV lounge, music show, alfresco food, evening high tea, camel ride, spa और gym, entertainment room, billiards, table tennis और एयर हॉकी जैसी सर्विसेज भी दी जाती है। neemrana पैलेस होटल में स्टे करने के लिए heritage romance room, heritage old room, map, heritage smart room, splendour room, royal room, palatial room जैसे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। रूम्स की कीमत 8,000 से लेकर 30,000 रुपये तक है। यहाँ पर आकर आप वेकेशन एंजॉय करने के साथ साथ rajasthan की royalty, architecture, culture, paintings, craftsman भी एक्सपीरियंस कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। आगे भी इसी प्रकार के ट्रैवल इंफॉर्मेटिव और हिस्टोरिकल वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल सुखद सफ़र को SUBSCRIBE ज़रूर करें। धन्यवाद।